के बाद जिसे भी वैक्सीन को लेकर अभी भी जरा सा भी भ्रम है, उसे एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया जी की बातों को ध्यान से सुनना चाहिए, समझना चाहिए।
सर अभी अभी वैक्सीनेशन भी लगा है, एक तो वो अनुभव और सिंक इन कर रहा है कि हम इतने ऐतिहासिक कदम की तरफ एक देश के तौर पर आज हम आगे बढ़े।
तो एक तो आई मेरे लिए एक बहुत हम्बलिंग एक्सपीरियंस है और एक गर्व की बात भी है कि आज पहले दिन मुझे वैक्सीन लगा। आ, मैं इस, इस I will always be grateful for this. लेकिन मैं ये भी कहना चाहूँगा कि सब लोग जब जब भी उनकी बारी है वो आगे आए। वैक्सीन के साथ लोगों को बहुत शंकाएं हैं, उनको दूर करें, अब आगे बढ़ें। वैक्सीन लगा के हम अपने लोगों की प्रोटेक्ट करें जिनसे मोर्टेलिटी भी कम हो, चेन ऑफ ट्रांसमिशन भी टूटे और हमारा देश वापस पटरी पे आए।
आपने Aaj Tak के जरिए हमेशा ये कहा था, आपने खुलकर एडवोकेट किया था वैक्सीन को, यही मकसद भी था कि आज एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया लेंगे। तो अब किसी को कोई बीमारी होती है सर, डॉक्टर के पास ही जाते हैं कि डॉक्टर साहब क्या करें, जब डॉक्टर साहब ही ले रहे हैं तो इससे सेफ क्या हो सकता है। कोवैक्सीन के लिए एक बहुत बड़ा पुश माने, इस पर पूरा आपका नजरिया बतौर डायरेक्टर एम्स और मेडिकल फील्ड में सबसे बड़ा वॉइस।
मैं ये कहूँगा कि चाहे जो भी आपको वैक्सीन मिल रही हो और आप बाद में और वैक्सीन भी आएंगी, आप वो लगाएं अगर वो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ की अप्रूवल के से हैं और अगर उनका पूरा फेज़ वन, फेज़ टू और एफिकेसी और सेफ्टी डेटा है तो वो ज़रूर लगाएं। हमें बहुत डोजेज चाहिए वैक्सीन के लिए। हम साठ करोड़ लोग उस डोजेज की अभी बात कर रहे हैं, साठ करोड़ डोजेज तो दुनिया में कहीं भी नहीं अवेलेबल होंगे, इसलिए वो वैक्सीन जो भी हमें मिले हमें लगाने, क्योंकि तभी हम अपने केसेस जल्दी से जल्दी कम कर पाएंगे, मोर्टेलिटी कम कर पाएंगे और वापस बैक टू नॉर्मल आ पाएंगे।
कुछ साइड इफेक्ट्स के बारे में आप बताएंगे जिन लोगों को आज लगा है, किस तरह के कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जो वो पहले से उसके लिए तैयार रहे मेंटली, और क्या करना चाहिए ऐसे किसी पेशेंट को, क्योंकि कैसे ट्रैक कर रहे हैं आप पेशेंट्स को इंडिविजुअली?
तो कुछ लोगों को पहले एक दो दिन जहाँ पे टीका लगा वहाँ दर्द हो सकती है, एक दिन के लिए बुखार हो सकता है, शरीर में दर्दें, जॉइंट पेन हो सकता है, वो आस्ता आस्ता अपने आप एक दिन में ठीक हो जाता है। लोगों को घबराना नहीं चाहिए। कुछ लोगों का मानना है कि ये अच्छा साइड इफेक्ट है क्योंकि ये शो करता है कि वैक्सीन आपके बॉडी में काम कर रही है। कुछ लोगों को एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, इसलिए सब लोगों को आधा घंटे के लिए हम मॉनिटर करते हैं कि कोई एलर्जी तो नहीं है, सीवियर रिएक्शन तो नहीं हुआ है टीका के एकदम लगने के बाद। उसके बाद हेल्पलाइन भी है, ऐप पे भी एक ट्वेंटी फोर सेवन हेल्पलाइन है, तो जब भी किसी को कोई प्रॉब्लम हो वो ऐप के थ्रू या हेल्थ सेंटर को विजिट करके अपनी कोई भी शंका हो उसको दूर कर सकते हैं।
तो आपका हाफ एन आवर हो गया सर, आपका मॉनिटरिंग आपका डेढ़ दो घंटे हो गए।
तो डेढ़ दो घंटे हो गए। हाँ जी।
आ, आ, क्या भारत के पास इतने वैक्सीन हैं सर, और आम आदमी तक लोगों के मन में यही है कि अभी तो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी अभी बताया कि मैं भी अपनी बारी का इंतजार करूंगा, आम आदमी कब तक एक्सपेक्ट करे कि वहां तक हम पहुंचेंगे?
तो वो डिपेंड करेगा कि कितने जितने हमें डोजेज मिल सकते हैं। हमारी तैयारी पूरी है लोगों को वैक्सीनेट करने के लिए, पर जितने डोजेज मिले हम उतने ही वैक्सीनेट कर पाएंगे। तो हम यही कोशिश कर रहे हैं कि जितने जितने मैन्युफैक्चरर्स हों उनसे हम जितना ज़्यादा डोजेज हमें हमारे देश को मिल पाएँ और आगे और कंपनीज भी आएँ जो जिनको अप्रूवल मिले, तो हमारा जो वैक्सीन्स का डोज का मतलब नंबर है, पूल जो है वो बढ़ेगा, तो हम और ज़्यादा लोगों को वैक्सीन कर पाएंगे और जल्दी कर पाएंगे।
इस साल इस साल आपको लगता है ये शुरू हो पाएगा?
इस साल हो जाना चाहिए, क्योंकि जैसे हम खुद ही देख रहे हैं कि चार पांच वैक्सीन तो भारत में ही अब फेज़ थ्री ट्रायल में है, स्पुतनिक वैक्सीन है, जाइडस कैडिला की है, बायोलॉजिकली की है, तो हमारे पास ये वैक्सीन जो जाएंगी, ये कंपनीज भी अपनी प्रोडक्शन रैंप अप करेंगी। तो मेरा मानना है कि अगले तीन चार महीने में हमारे पास कई वैक्सीन ब्रांड्स आ जाएंगे जो हमें सपोर्ट करेंगे कि हमारा पूल बढ़े और हम फटाफट और लोगों को भी वैक्सीन कर पाएँ।
सर, ये कैसे डिसाइड हो, पा, हो पाया कि कोवैक्सीन जो भारत बायोटेक का है वही AIIMS में लगेगा? सब कह रहे हैं क्या स्वदेशी के पुश के लिए ये किया गया है?
नहीं नहीं, ये तो स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करता है। तो हम जो हम जो जो जैसे जैसे डिपेंडिंग ऑन हर एक वैक्सीन के कितने डोजेज अवेलेबल हैं और किसको कितने कहाँ चाहिए, वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो इसमें हॉस्पिटल का क्या वैक्सीन मिलेगा और किसको पहले मिलेगा वो डिसाइड करने में कोई रोल नहीं है, वो स्टेट गवर्नमेंट या ऐप के थ्रू ही डिसाइड होता है।
अगला डोज सर आपको अब अट्ठाईस दिन बाद और फिर पंद्रह दिन बाद
अट्ठाईस दिन बाद लगेगा, पंद्रह दिन के बाद फिर एंटीबॉडीज अच्छी बन जाएंगी। कुछ
जी, तो वही वही टेस्ट में जानना चाह रही थी, ये कैसे पता चलेगा कि डॉक्टर गुलेरिया में एंटीबॉडीज बन गई हैं? वो टेस्ट क्या होगा?
उसके लिए कोई टेस्ट नहीं है, ब्लड टेस्ट करा सकते हैं, लेकिन हम रूटीनली सबका टेस्ट नहीं करते हैं। वो हम पंद्रह दिन के बाद अज्यूम करते हैं कि आपकी एंटीबॉडीज बन गई हैं। कुछ लोगों में as trial point of view से देखना चाहें तो वो कर सकते हैं,
वो एंटीबॉडीज का काउंट आएगा सर ब्लड टेस्ट।
देखना कि आपका टाइटर कितना है।
और सबसे विशेष बात यह है कि।